मुवी के स्टार्टिंग में हमी ये बताया जाता है एक फेमस एक्टरस जिसका नाम एना फिरिस था उसकी मौत हो चुकी है और उसकी लास को मुर्दा घर में लाया जा रहा है वहीं दूसरी और हम लोग इवान और एवी को देखते हैं ये लोग हॉस्पिटल में अपने दोस्ट पाव से मिलने के लिए आये हैं क्योंकि ये तीनों मिलकर एक पाटी में जाने वाले थे लेकिन पाव की सिफ्ट एक घंटे बाद खत्म होने वाली थी पाव उसी हॉस्पिटल के मुर्दा घर में काम करता था इवान पाव को लेकर बाहर आता है इसके बाद ये तीनों मिलकर ड्रिंक करते हैं यहां पाव इन दोनों को एना फ्रीज के बारे में बताता है इवान पाव से कहता है क्या हम उसकी लास को देख सकते हैं पहले तो पाव मना करता है, क्योंकि ये बहुत रिस्की था, और अगर ये लोग ऐसा करते हुए पकड़े जाते, तब पाव की जॉब भी जा सकती थी, एना फ्रीज एक बहुत बीडिफुल एक्ट्रेस थी, इसलिए इवान उसे देखने की जित करता है, हावी भी पाव से उ दिखाने ही वाला होता है, लेकिन जैसे ही वो उस लास से कपड़े को हटाता है, वो एक बुढ़ी आउरत की लास थी, जिसे देखकर ये दोनों डर जाती हैं, असल में पाव इन दोनों के साथ मस्ती कर रहा था, इसके बाद पाव इन दोनों को असली एना फिरिज की लास क पास लेकर जाता है, पाउ धीरे से उसके चेहरे से कपड़े को हटाता है, और वो इन दोनों को इस किलास दिखाता है, ये दोनों देखते हैं एना फ्रिस बहुत बीटिफुल है, उसे देखकर इवान उसकी बॉड़ी से थोड़ा और कपड़ा हटाता है, और वो उसके प्रा वो एक बार एना फिरिज के साथ सेक्स करना चाहता है इवान का दोस्त हावी उसे ऐसा करने के लिए मना करता है लेकिन इवान एना फिरिज के साथ ऐसा करना चाहता था और वो जीत पर आड़ जाता है इवान ये सब इसलिए करना चाहता था क्योंकि एना फिरिज एक बहुत मस्खुर मॉडल थी और उसके जीते जी ये लोग उस तक नहीं पहुँच सकते थे लेकिन अब ये लोग उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं और इवान इस मौके को गवाना नहीं चाहता था जब इवान इन दोनों से ये बाते कर ही रहा होता है तभी पाव इवान को ये बताता है उसने भी एक बार एक लास के साथ सेक्स किया था और वो लड़की 17 या 18 साल की थी यहाँ पाव भी इवान का साथ देता है और वो भी एना फिरिस के साथ इंटीमेट होना चाहता था लेकिन यहाँ हावी ही ऐसा बंदा था जो कि इन दोनों को गलत करने से रोक रहा था लेकिन अभी वो अपने दोस्तों के साथ था इसलिए वो तो इन दोनों को नहीं रोक पाया लेकिन वो इन लोगों से कहता है वो ऐसा खुद नहीं करेगा इसके बाद ये तिनों मिलकर ड्रक्स लेते हैं कुछ देर के बाद पाव और हावी एक दुसरे रूम में आ जाते हैं वही इवान एनाक साथ इंटिमेट हो रहा था इवान के बाद पाव वहाँ जाता है और वो भी एनाक साथ वैसा ही गलत करता है जब पाव उसके साथ ऐसा कर ही रहा होता है तभी हम लोग देखते हैं एनाकी आँखें आचानक खुल जाती है इसका मतलब ये था कि एना आप जिन्दा हो चुकी है और वो बिल्कुल होस में है पाव एनाक साथ इंटिमेट होने में बिजी था और उसे ये जरा भी ख्याल नहीं था कि एना जिन्दा हो चुकी है लेकिन जैसे ही वो एनाकी आँखें खुली देखता है वो बहुत डर जाता है और जोरो से चिल्ला कर दूर हटता है उसके चिल्लाने के आवाज सुनकर इवान और हावी उसके पास आते है पाव इन दोनों को बताता है एना अब जिन्दा हो चुकी है एना की जिंदा होने पर इवान और पाव टेंसन में आ जाते हैं क्योंकि एना ने पाव को देख लिया था कि वो उसके साथ गलत काम कर रहा है इसका मतलब ये था अगर एना यहां से बाहर जिंदा जाती है तब वो पुलिस को पाव के बारे में बता देगी कि मुर्दा घर में उसके साथ क्या किया गया था और अगर पाव अरेस्ट होता है तब इवान भी नहीं बच पाएगा इसलिए ये दोनों मिलकर एना को मारने का प्लान बनाते हैं क्योंकि ये दोनों अपने लाइफ के साथ रिस्क नहीं लेना चाहते थी लेकिन इधर हम लोग हावी को देखते हैं जो कि एना की मदद करना चाहता था और वो एना को कपड़े पहनाता है हावी इन दोनों की बात से एगरी नहीं करता है वो इन लोगों से कहता है वो दोनों कैसे किसी को मार सकती है तुम लोगों ने उसके साथ गलत किया है इसलिए अब तुम उसके साथ और भी गलत नहीं कर सकती हो यहाँ इवान और हावी के बीच में बहस होती है इन दोनों के बीच में बहस इतनी बढ़ जाती है कि बात हाथा पाई पर उतराती है यहाँ इवान हावी को बहुत मारता है इवान हावी को मारे जा रहा था तब ही पाव यहाँ आकर इवान को रोकता है जब इवान का गुस्सा सांथ होता है तब वो देखता है उसने गुस्से में आकर हावी को बहुत मार दिया है और हावी के सर से बहुत ज़्यादा खुन बह रहा है ये लोग हावी का इलाज करने की सोचते हैं लेकिन कुछ दिर पहले पाव का एक कली के क्लास को लेकर यहां आया था और उसने जाते हुए दरवाजे को बंद कर दिया था उस वक्त ये तीनों उसे देखकर छिप के थे और अब ये लोग बाहर नहीं जा सकते थे और नाहीं ये लोग हावी का इलाज कर सकते थे इधर हम लोग एना को देखते हैं जो अपने आपको बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पा रही थी क्योंकि वो काफी घंटों बाद जिन्दा हुई थी इसलिए उसके पैर अभी भी पैरलाज्ट थे और उसके कुछ बोडी पार्स अच्छे से काम नहीं कर रहे थे इसके बाद इवान और पाव मिलकर एना और हावी को एक दूसरे रूम में सिफ्ट करते हैं कुछ देर के बाद पाव अपने कलिक को ये कहता है कि वो मुर्दा घर में लौक हो गया है इसलिए वो जल्दी यहां आकर उसे निकाले पाव जल्दी से अपने कपड़े बदलता है इसके बाद पाव का कलिक यहां आता है एना जैसे ही किसी की आहट यहां सुनती है वो जोर से चिला कर उसे बताने की कोसिस करती है लेकिन इवान उसके मुह को दबा लेता है इधर पाव अपने कलिक से मुर्दा घर के चाबी लेता है और वो अपने कलिक के साथ बाहर चला जाता है इधर इवान हावी को होस मिलाने की कोसिस कर रहा था क्योंकि हावी अब सांस नहीं ले रहा था उसे देखकर इवान बहुत घबरा जाता है एना इवान से ये कहती है सायद हावी अब मर चुका है इधर कुछ ही दिर बाद पाव फिर से वापस आता है यहाँ आकर जब वो हावी को देखता है तब उसे ये पताचलता है हावी अब मर चुका है ये देखकर पाव डर जाता है और वो रोने लगता है लेकिन इवान उससे कहता है उसने जान बुछकर हावी को नहीं मारा है ये तो बस अचानक हो गया, ये बस एक एकसिडेंट है, और इसमें हमारी कोई भी गलती नहीं है, एना इनकी बातों को सुनकर इन दोनों से ये कहती है, इसके लिए तुम्हें जेल होगी, इसके बाद ये दोनों बाहर आते हैं, इवान पाव से कहता है, अगर हम दोनों ये इसके बाद निशे गिराती है, और वो जल्दी सहावी के पास जाकर उसके पोकेट से फोन निकालती है, वो यहाँ अपनी मदद के लिए फोन लगाती है, लेकिन तभी इवान और पाव अंदर आते हैं, और जल्दी से एना के हाथ से फोन छिन लेते हैं, इवान जब फोन क इसके बाद सुनकर डर जाते हैं और वो उसके बातों को मान जाते हैं इसके बाद ये लोग उसे बाहर ले जाने लगते हैं जब ये लोग उसे बाहर ले जा रहे होते हैं तभी फिर से उनके पास उसी नंबर से कॉल आता है इवान कॉल को पीक करता है उधर से एना के फादर उस दिर पहले वो इस कॉल को नहीं ले पाए थे, इसलिए उन्होंने अभी कॉल किया है, अपने फादर के फोन को सुनकर एना जोर जोर से चिलाती है, लेकिन ये लोग अपने हाथों से उसको मुह को बंद कर देती है, इवान उसके फादर से ये कहता है, ये एक रॉंग और तुम फिर से एक लास बनने वाली हो, कुछ दिर बाद इवान कंटेनर लेने के लिए चला जाता है, ताकि वो हावी की बॉड़ी को ठीकाने लगा सके, इधर पाव एना के हाथ पाप बांद देता है, यहाँ एना उससे बोलती है, तुम्हें इवान का साथ देने की जर दिया था, जिसके वज़े से उसकी मौत हो गई थी, एना की बात सुनकर पाव सोचने लगता है, लेकिन कुछ सोचने के बाद, वो एना के मुह पर टेप लगा देता है, इसके बाद वो अंदर जाकर हावी के खुन को साफ करता है, इधर एना अपने मुह से टेप को हटाती और अभी एना के पास कोई नहीं था, वो इस बात का फाइदा उठाती है, और वो अपने आपको घसिटते हुए मुर्दा घर से बाहर निकलती है, वो अपने बोडी को घसिटते हुए बहुत आगे तक निकल जाती है, वहीं दूसरी और हम लोग इवान को देखते हैं, जो कि जो करना चाहिए, ना के इस लड़की निकलने ही वाली होती है, लेकिन तभी इवान यहां आ जाता है, और वो इस ऐलिवेटर को रोकता है, और उसे घसिटते हुए फिर से वापस ले आता है, यहां जब वो पाव के सामने आता है, तब पाव से बोलता है, तुमने हावी को मारा था इवान कहता है हाँ उसके मत मेरे ही हाथों हुई थी लेकिन बस वो एक एकसिडेंट था पाव से कहता है नहीं ऐसा नहीं हुआ था बलकि तुमने उसका गला घोटा था ये सुनकर इवान बहुत सौक होता है और वो थोड़ा डर जाता है इसके बाद इवान इन सारी बातों से हिंकार करता है और वो पाव से कहता है ये सब को जूट है तुम्हें मुझ पर भरोसा करना चाहिए ना कि इस लड़की पर इसके बाद ये लोग डिसकस करते हैं एना को किस तरह से मारा जाए जिससे कोई भी सबूत ना रहे और खून भी इधर उधर ना फैले इसके बाद ये लोग उसकी सांसों को रोक कर उसे मारने का फैसला करती है यहीं पर पाव एक कपड़ा लाकर उसे देता है इवान पाव को फिर से उस कपड़े को अपस कर देता है और वो पाव को उसे मारने के लिए बोलता है लेकिन पाव एना को मारना नहीं चाहता था क्योंकि वो एक कातिल नहीं है इवान ये देखकर बहुत गुस्सा होता है क्योंकि हावी को भी उससी ने मारा था और वो अब इन दोनों कतल को खुद करना नहीं चाहता है इसके बाद इवान पाउ का हथ पकड़ता है और ये दोनों एक साथ एना के मुँँपर कपड़ा रखते हैं ये लोग देखते हैं कुछी दिर बाद एना फिर से मर चुकी है इसके बाद ये दोनों एना को इस्ट्रेचर पर रखते हैं और हावी को कंटेनर में डालते हैं इवान उस कंटेनर को लेकर चला जाता है इधर पाव एना की बॉड़ी को साफ करने लगता है वहीं दूसरी तरफ इवान हावी की बॉड़ी को ठिकाने लगाने के बाद वापस आने लगता है इधर पाव ने एना की बॉड़ी को पूरा क्लीन कर दिया था उसने और इवान ने मिलकर सब कुछ यहां ठिक कर दिया था और वो अभी समुर्दा घर से जाने ही वाला था जाने से पहले पाव एना के चेहरे से फिर से कपड़े को हटाता है वो देखता है एना अभी भी जिन्दा है पाव एना से कहता है तुम बिल्कुल सांत रहना कुछ दिर पहले इवान और पाव ने तो एना को मार दिया था लेकिन अभी भी एना जिंदा कैसे है इसके जवाब के लिए हम लोग फ्लैस बैक में जाते है जब पाव एना के हाथ पैर को बांध रहा था तब एना ने पाव से कहा था तुम्हारे दोस्त हावी को इवान नहीं मारा है और वो कोई एक्सिडेंट नहीं बलकि उसने उसका गला घोट कर मार दिया था ये सुनकर पाव एना के साइड हो जाता है और ये दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं इसके बाद जब ये दोनों लोग एना का दम घोट रहे थे तब एना ऐसा नाटा करती है जैसे उसका दम घोट चुका है और वो मर गई है क्योंकि एना एक एक्ट्रेस थी उसे एक्टिंग करना बहुत अच्छे से आता था इसके कुछ देर बाद इवान हावी की बॉड़ी को ठिकाने लगा कर फिर से यहां वापस आता है जिसके बाद पाओ और इवान यहां से निकलने लगती है जाने से पहले इवान अपना पर्च चेक करता है वो देखता है उसने अपना ID Card मुरदा घर में ही छोड़ दिया है इसके बाद इवान अपना ID Card लेने के लिए फिर्से मुरदा घर में जाता है पाउ उसे रोकने के कोसिस करता है लेकिन इवान अंदर आ जाता है वो यहां आकर देखता है एना, जिन्दा खड़ी है, एना को जिन्दा देखकर, इवान पाव पर बहुत गुसा होता है, और वो गुसे में आकर उसका गला दबाने लगता है, उसने कुछ देर पहले अपने गुसे में हावी को मार दिया था, और वो अब फिर से गुसा होकर पाव को भी नहीं मारना च जाता था इसलिए वो उसे छोड़ देता है लेकिन तभी एना पिछे से आती है और वो इवान पर चाको से हमला करती है और इसके गले में बहुत सारे चाको मारती है वो एक कैंची लेकर इवान का गला काट देती है जिससे इवान की यहीं पर मौत हो जाती है पाव एना से कहता है हम दोनों को ऐसा नहीं करना चाहिए था तभी एना पाव के पास जाती है और वो उस कैची को पाव के पेट में घुसा देती है ऐसा करके एना इन दोनों से अपना बदला ले लेती है एना के बदले के साथ ही ये मोवी यहीं पर खत्म हो जाती है अगर आपको ये मोवी अच्छी लगी हो तब एक लाइक जरूर कर देना और ऐसे ही मोवी इस के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में